जय जिनेंद्र, स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। आज हम पर्युषण में एक इंस्टेंट डोसा बना रहे हैं, जिसके लिए ना हमें भिगोना है ना उसके फर्मेट करना है। कुछ ही चीज़ों के साथ बेसन, ओट्स और चावल का आटा यहाँ पे लिया हुआ है मैंने। बेसन और ओट्स को मैंने वन फोर्थ वन फोर्थ लिया है कटोरी, और उसी कटोरी के माप से एक कटोरी लिया हुआ है चावल का आटा। थोड़ा बहुत प्रपोर्शन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा अब हम इसमें पानी डालते जाएंगे। मैं दिखा रही हूँ आपको हमें कितनी कंसिस्टेंसी किस तरह की चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरह का हमें चाहिए। अब इसके अंदर हमें साबुत धनिया और black pepper जो मरी बोलते हैं उसको मैंने डाला है, और यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्च, सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसे हमें 10 मिनट के लिए रख देना है। उसके साथ हम एक बहुत ही चटपटी चटनी जो तैयार करेंगे उसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए पहले चटनी बनाते हैं। यहाँ पे हम चटनी में पहले लेंगे थोड़ी सी लेंगे moongfali, उसके अंदर डालेंगे हम, मैंने ड्राई कतरन लिए कोकोनट की और दो सूखी लाल मिर्च, साबुत धनिया और black pepper लेंगे, काला नमक, aamchur powder, roasted jeera powder और साथ में थोड़ा सा डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, salt भी ले लेंगे। और सभी चीज़ों को हमें यहाँ पे मिक्स कर देना है। यहाँ पे मैं शुगर पाउडर यूज़ नहीं कर रही हूँ, अगर आप थोड़ा मीठा पसंद करते हैं तो आप कर सकते हैं। देखिए मैं बताती हूँ, इसे हमें इस तरह का कोर पीसना है। ये रेडी हो चुका है। बहुत एकदम पाउडर नहीं कर देना है, जितना चाहिए उतना हम लेके उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बाकी का आप स्टोर कर सकते हैं। देखिए मैंने थोड़ा सा साइड पे ले लिया था और इसे हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर में यह बहुत ही गाढ़ी और बढ़िया, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप कई चीज़ों में इसका यूज़ कर सकते हैं। हमारे ये भी 10 मिनट हो चुकी है। चलिए इसे हमें उसी मिक्सी ग्राइंड में हम डाल देंगे और एक फ़ाइन पेस्ट तैयार करेंगे। सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट में, हाँ, बहुत ही बढ़िया ये डोसा तैयार होगा। पर्युषण के लिए बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि हमें टाइम भी बचाना है, तो इसके लिए ये बहुत ही बढ़िया है। थोड़ा सा डालेंगे salt और थोड़ा डाल देंगे हम अक्खा जीरा, जिससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाएगा। ऑलरेडी हमने साबुत धनिया और black pepper वगैरह डाला ही है। तिखास के लिए हमने डाली है सूखी लाल मिर्च। थोड़ा सा oil डालेंगे तवे पे, तुरंत ही बन जाएगा। टिश्यू पेपर से थोड़ा साफ कर लेंगे इस तरह से। चलिए अब हम एक एक करके, और इससे सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि इसको हमें बिल्कुल भी उसे निकालने में प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं दिखाती हूँ आपको किस तरह से तुरंत अपने आप वो साइड साइड से निकलने लगेगा। थोड़ा सा oil या फिर आप घी ले सकते हैं।
इसमें आप ऊपर पनीर डाल के या बच्चों को कुछ अलग तरीके से देना है तो इसके अंदर पेटीस रख के दे सकते हैं। देखिए अपने आप साइड से निकलने लगा है, मैं दिखा रही हूँ, अपने आप निकल जाएगा। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ है ये। आप देख सकते हैं काफ़ी पतला बना है ये। आप जितनी पेस्ट को फाइन पेस्ट तैयार करेंगे उतना ये बढ़िया बनेगा, तो वो बात का ध्यान रखिएगा। देखिए ये हमारा तैयार हो चुका है। मैं एक और आपको बना के दिखाती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, और नहीं भी पसंद आई हो तो बताइएगा कि क्यों पसंद नहीं आई है। देखिए इस तरह से हम लगा देंगे। दूसरा वाला भी ये भी तैयार हो चुका है। दोनों साइड से इस तरह से घी या फिर आप oil लगा के इसे निकाल सकते हैं। जब भी सर्व करना हो तभी ये बनाइए, पहले से बना के रखेंगे तो थोड़े नरम हो जाएंगे, वो बात का ध्यान रखिए। देख सकते हैं कितने फटाफट ये रेडी हो चुके हैं। चलिए प्लेटिंग करते हैं हम। तो देखिए हमारे बहुत ही बढ़िया इंस्टेंट डोसा बनके तैयार है। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसी ही रेसिपी के साथ। Thank you. जय जिनेंद्र।